दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे M P P E B Madhya Pradesh employee selection board online form middle school teacher eligibility test 2023 new notification के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको क्या-क्या एलिजिबिलिटी है। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों employee selection board M P P E B Vyapam की तरफ से यहाँ पर न्यू नोटिफिकेशन जारी किया है online form middle school teacher eligibility test 2023 के रिकॉर्डिंग। तो यहाँ पर सबसे पहले rule book पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षक, विषय शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक, खेल संगीत गायक वादन, प्राथमिक शिक्षक, खेल संगीत गायक वादन नृत्य तथा मध्य प्रदेश शासन जनजातीय कार्य विभाग के अंतर्गत माध्यमिक शिक्षक, विषय शिक्षक एवं प्राथमिक शिक्षक खेल संगीत गायन वाहन वादन के लिए पात्रता परीक्षा 2023। तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो फॉर्म भरने की, ऑनलाइन आवेदन करने की प्रारंभ तिथि रहेगी 30/1/2023 और आप इसे 13/2/2023 तक अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म में जो संशोधन की प्रारंभ तिथि रहेगी, जैसे आपके फॉर्म में कुछ गलती हो जाती है तो आप उसे 30/1/2023 से 18/2/2023 तक सुधार पाएंगे। तो यहाँ पर आपका जो परीक्षा दिनांक दिन रहेगा 25/4/2023 मंगलवार से प्रारंभ रहेगा आपका जो पहला पेपर रहेगा। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको फीस की बात की जाए तो मंडल का परीक्षा शुल्क प्रति प्रश्न पत्र के हिसाब से अनारक्षित अभ्यर्थियों के लिए पाँच सौ रुपये प्रति प्रश्न, यहाँ पर विभागीय शुल्क सौ रुपये, टोटल छः सौ रुपये प्लस यहाँ पर आपको साठ रुपये पोर्टल शुल्क देय होगा, तो आपको छः सौ साठ रुपये हो जाएगा। इसी प्रकार से अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, निःशक्त जन अभ्यर्थियों के लिए केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासियों के लिए ढाई सौ पचास प्लस तीन सौ साठ रुपये इसकी फीस रहेगी। यहाँ पर दोस्तों परीक्षा की पाली, यहाँ पर प्रथम पाली, द्वितीय पाली, यहाँ पर सात से आठ बजे रहेगा प्रथम पाली का समय, दोपहर के बारह से एक बजे द्वितीय पाली का समय रहेगा। यहाँ पर दोस्तों पद का विवरण माध्यमिक शिक्षक, विषय शिक्षक, उसके बाद में यहाँ पर आपका जो शैक्षणिक अर्हता, यहाँ पर आपकी जो शैक्षणिक अर्हता संबंधित विषय में स्नातक उपाधि तथा प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा अथवा उसके समकक्ष अथवा संबंधित विषय में कम से कम पचास प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक उपाधि तथा शिक्षा शास्त्र में एक वर्षीय डिप्लोमा स्नातक बीएड होना चाहिए, या फिर संबंधित विषय में कम से कम पैंतालीस प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक उपाधि एवं इस संबंध में समय समय पर जारी राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद मान्यता मापदंड तथा क्रियाविधि नियमों के अनुसार शिक्षा शास्त्र में स्नातक उपाधि या बीएड या फिर कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ हायर सेकेंडरी बारहवीं क्लास अथवा इसके समकक्ष तथा प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में चार वर्षीय स्नातक बी एल एड या फिर कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ हायर सेकेंडरी अथवा इसके समकक्ष तथा संबंधित विषय में चार वर्षीय स्नातक उपाधि B A B Ed, B S C B Ed या B Ed B S C Ed अथवा संबंधित विषय में कम से कम 50 प्रतिशत अंकों के साथ स्नातक उपाधि तथा एक वर्षीय बीएड विशेष शिक्षा होना चाहिए आपको क्वालिफिकेशन में। यहाँ पर आपको इस माध्यमिक शिक्षा विषय शिक्षक, यहाँ पर दोस्तों आपको अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, दिव्यांगजन, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए पासिंग के लिए यहाँ पर 50 परसेंट मार्क लाना आपको ज़रूरी है और अन्य के लिए 60 परसेंट। यहाँ पर दोस्तों माध्यमिक शिक्षक का न्यूनतम वेतनमान रुपयों में बत्तीस हज़ार आठ सौ प्लस महंगाई भत्ता भर्ती नियम 2018 के नियम 13 के अनुसार परिवीक्षा अवधि में वेतन देय होगा। यहाँ पर दोस्तों आपका परीक्षा की योजना एवं पाठ्यक्रम माध्यमिक शिक्षक विषय है, विषय शिक्षक के हेतु यहाँ पर जो विषय वस्तु रहेंगे, सामान्य हिंदी प्रश्नों की संख्या आठ, कुल अंक आठ, यहाँ पर सामान्य अंग्रेजी प्रश्नों की संख्या पाँच, कुल अंक पाँच, और यहाँ पर सामान्य ज्ञान व सामा सम समसामयिक घटनाक्रम तार्किक एवं आंकित योग्यता सात प्रश्न रहेंगे, सात अंक रहेंगे। यहाँ पर शिक्षा शास्त्र दस अंक रहेंगे, दस दस नंबर दस अंक, कुल टोटल तीस मार्क के रहेंगे ये। उसके बाद में यहाँ पर भाग ब एक सौ बीस अंक का होगा एवं इस प्रश्न पत्र में 120 प्रश्न पत्र अंतर्गत सात विषय नीचे तालिका में दिए अनुसार होंगे। तो यहाँ पर विषय वस्तु हिंदी भाषा, अंग्रेजी भाषा, संस्कृत भाषा, उर्दू भाषा, गणित, विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, यहाँ पर ये 120 प्रश्न रहेंगे आपके। यहाँ पर आपका सामान्य ज्ञान व सामुदायिक घटनाक्रम, तार्किक एवं आंकिक योग्यता के प्रश्न रहेंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपका जो रहेगा गणित विषय वस्तु देख लीजिए आप, यहाँ पर गणित का दिया हुआ है। इसी प्रकार से विज्ञान का यहाँ पर सामाजिक विज्ञान का दिया हुआ है। उसके बाद में मुख्य भाषा हिंदी का, तो आपको ये सारा नोटिफिकेशन चेकआउट कर लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपका जो तीन घंटे की अवधि के प्रश्न पत्र के लिए साठ मिनट दिया जाएगा, दो घंटे तीस मिनट की अवधि के लिए पचास मिनट, तो यहाँ पर समय दिया हुआ है।
यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ संलग्न किए जाने वाले दस्तावेजों का विवरण। तो यहाँ पर आपका ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ अभ्यर्थी का कलर फोटो, हस्ताक्षर एवं स्वयं की हस्तलिपि को प्रारूप एक में आपको लिखकर उसे अपलोड करना पड़ेगा। यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन आवेदन पत्र के साथ फ़ोटो एवं हस्ताक्षर संलग्न करने संबंधित निर्देश। तो यहाँ पर आपका जिस, जिसमें फ़ोटो ऊपरी भाग में तथा हस्ताक्षर नीचे भाग में होंगे। फ़ोटोग्राफ अच्छी गुणवत्ता एवं पृष्ठभाग बैकग्राउंड सफ़ेद होना चाहिए और पोलोराइड फ़ोटो मान्य नहीं होगा। अभ्यर्थी का फोटोग्राफ सामने से खींचा हुआ होना चाहिए, जिसमें अभ्यर्थी के दोनों कान भी स्पष्ट दिखाई दें। यहाँ पर उपरोक्त मापदंड के फोटोग्राफ संलग्न नहीं किए जाने पर आवेदन पत्र निरस्त किया जाएगा। फोटोग्राफ आवेदन भरने की तिथि से तीन माह से अधिक पुराना नहीं होना चाहिए तथा फोटोग्राफ पर खिंचवाने की दिनांक व आवेदक आवेदक के नाम का स्पष्ट उल्लेख होना चाहिए। यथासंभव अभ्यर्थी द्वारा आवेदन पत्र में जैसा फोटो दाढ़ी में क्लीन शेव में बन लगाया गया है तो परीक्षा हॉल में वैसी ही स्थिति में उपस्थित दर्ज करानी होगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, फोटोग्राफ भी आपको नया खिंचवा के ही फॉर्म भरिएगा। यहाँ पर दोस्तों ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने हेतु दो विकल्प, इंटरनेट कैफ़े द्वारा, कियोस्क द्वारा भी आप भर सकते हैं या स्वयं के कंप्यूटर द्वारा भी आप यहाँ पर M P online dot G O V dot in की साइट से भर सकते हैं। तो दोस्तों अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही फॉर्म आए तो फॉर्म पर भी वीडियो मैं बना दूंगा तो आपको सबसे पहले वीडियो मिल जाए। तो दोस्तों आपको ये नोटिफिकेशन चेकआउट कर लेना है, आपको इसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रहे कि आप जैसे ही फॉर्म स्टार्ट हो आप फॉर्म पहले स्टार्टिंग में ही भर दीजिएगा ताकि सर्वर इशू ना आए। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर पहली बार हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।